नमस्कार दोफ्तों इंडियन ड्रेल मुसाफिट चैनल में आपका स्वागत है आज की जो ट्रेन जनकारी है वो है जन सदारन एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में जो की मजफरपुर जंक्षन बिहार से हावडा जंक्षन पस्चिम मंगाल के बीच में हफते में एक दिन चलती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें और बेल आइकन जरूर तमाए ताकि आपको लेटेस वीडियो की नोडिफिकेशन मिलती रहे आज की जो ट्रेन जनकारी है वो है मजफरपुर हावडा जंसादारन एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में जो की अप नए अपडेटेड टाइम टेवल अपडेटेड टिकेट कराएक के साथ चल रही है इसका ट्रेन नंबर है 15272 है और यह जो ट्रेन है मजफरपुर जंक्शन से हर सोमवार को हावडा जंक्शन पस्चे मंगाल गिली चलती है और अब मजफरपुर से हावडा की जो दूरी है 11 गंटे 45 मिनट में कवर करती है इसके तकरीबन 12 स्टेशन से 550 किलोमेटर का डिसन जो है कवर करती है एवरेस्पीड इसरूट पर 47 किलोमेटर परावर है मेल एक्स्प्रेस ट्राइप की ट्रेन है इस्ट सेंटर रेलवे जोन जो है अपरेट करता है जनल डिबो वाली ट्रेन है लगबग 175 रुपे यह अपडेटिड और सही करा है फिर भी आप रेलवे के वैबसाइट या टिकेट काउंटर पर जाके जरू कंफर्म करें वहाँ से आपको सही करा जो है कंफर्म हो जाएगा तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आगे बात कर लेते हैं मजफर्पूर हावडा जनसदारन एक्स्प्रेस के टाइम टेबल के बारे में मजफर्पूर हावडा जनसदारन एक्स्प्रेस ट्रेन जो है मजफरपुर जंक्शन बिहार से हर मंगलवार को दोपहर के 3 बचके 20 मिनट पे रवाना होती है और 11 गेंटे 45 मिनट बाद रात को 3 बचके 5 मिनट पे यहावड़ा जंक्शन में पहुंच जाती है जो दूसरा स्टेशन इस ट्रेशन का है वो है समस्तिपूर जंक्शन बिहार यहां पर ट्रेशन जो है शाम के 4 बचके 15 मिनट पे पहुंचती है और 4 बचके 20 मिनट पे वहाँ से रवाना हो जाती है 10 मिनट का स्टॉप है छे नंबर प्लाटफॉर्म पे आके ट्रेशन जो है रुखती है 102 किलोमेटर की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है यहां पर भागलपुर मजफरपुर जन सेवा एक्सप्रेस के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है इसके बाद बिहार के जाचा रेल्वे स्टेशन पे रात के 8 बच के 25 मिनट पे पहुंच दी है और 8 बच के 30 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है 5 मिनट का स्टॉप है दो नंबर प्लाटफॉर्म पे आके ट्रेशन जो है रुखती है एक सो पचानवे किलो मिनट की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है और इसका स्टेशन कोड़ा जे ए जे इसके बाद जासिडी जंक्शन जारकंड में ट्रेन जो है रात के 9 बच के 8 मिनट पे पहुंचती है जार 9 बच के 13 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है एक नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है रुखती है 240 किलो मिटर की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद जारकन के मदुपूर जंक्शन में यह ट्रेन जो है रात के 9 बच के 41 मिनट पे पहुंचती है और 9 बच के 46 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 5 मिनट का स्टॉप है ती नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है गंगा सागर एक्स्प्रेस के साथ इसकी यहां पर क्रोसिंग होती है दो मिनट का स्टॉप है दो नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है रुपती है पस्चिम मंगाल के आसन सोल जंक्शन में यह ट्रेन जो है रात के 11 बच के 10 मिनट पे पहुंचती है दस मिनट का स्टॉप है पांच नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है रुपती है हावडा राजेंद नगर ट्रमिनल सुपर फास्ट एक्स्प्रेस के साथ इसकी क्रोसिंग होती है इसके बाद रानी गंग पस्चिम मंगाल में रात के 11 बच के 36 मिनट पे पहुंचती है और 11 बच के 36 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है दो मिनट का स्टॉप है चार नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है रुपती है 368 किलोमेटर की दूरी जो है यहां तक कवर कर चुकी होती है दुर्गापुर्ग पस्चिम मंगाल में रात के 12 बच के 2 मिनट पे पहुंचती है और 12 बच के 4 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है इसका यहां पर 2 मिनट का स्टॉप है चार नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है रुपती है यहां पर नेता जी एक्सप्रेस हो तीरहट एक्सप्रेस के साथ इसकी क्रॉसिंग होती है इसके बाद मुझफरपुर्ग हावडा जंसदारन एक्सप्रेस ट्रेन जो है वो बर्दबान जंक्शन पस्चिम मंगाल में रात के 1 बच के 9 मिनट पे पहुंचती है और 1 बच के 14 मिनट पे वहाँ से रवान आ हो जाती है पांच मिनट का स्टॉप है पांच नंबर प्लाटफॉम पे आके ट्रेन जो है रुपती है 456 किलोमेटर की दूरी यहां तक कवर कर चुकी होती है इसके बाद मिजफरपुर हावडा जनसदार नेक्स्परस ट्रेन जो है वो अपने आखरी स्टेशन हावडा जंक्शन पस्चिम मंगाल में रात के 3 बच के 5 मिनट पे पहुंचती है और 9 या 14 नंबर प्लाटफॉम पे जाके अपनी यात्रा जो है समाप्त कर लेती है आइकन जुरूर दुबाए ताकि आपको लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिन शुबो धन्यवाद